मूवी के शुरुवात मैट सलिवन नाम के बंदे से होती है जो कि अपने धर की दोस्त के साथ एक अपार्टमेंट में रहता है और मैट की बहुत ही खुबसुरात निकोल नाम की गल्फ्रेंड होती है और दोनों ही जाने एक दूसरे के साथ काफी खुशी से रह रहे होते हैं यानि वो हर रोस अलग-अलग लड़कियों के साथ वन नाइट स्टेंड करता है लेकिन उससे कुछ भी परक नहीं पड़ता क्योंकि वो निकोल को भूल पाई निरा होता फिर मैट ये सिचुएशन से बाहर निकलने के लिए एक कसम खाता है कि वो 40 दिन तक ना सेक्स करेग खेर हमें फिल्म में ऐसी ऐसी सिचुएशन ने क्रियेट करके दिखाई जाती है कि मैट को अपनी कसम पूरा करने में उतनी दिक्कते और परिशानिया आती है जितनी आपको अपने पपा को गोवा के ट्रिप के पैसे मांगने में आती है अब मैट को कैसी कैसी परिशानिया आती है वो उनसे बचने के लिए क्या-क्या हदे पार करता है और एंड तक क्या वो निकोल से मूव ओन करके एक अच्छा रिस्पेक्टेड जेंटलमेंट बन पाता है जो कि रिलेशनशिप को सिर्फ सेक्स के नजरिये से ना देखता हो क्या वो ऐसा इंसान बन पाता है या नहीं वो जानने के लिए तो मूवी देखने पड़ेगी ओवरल फिल्म की बात करें तो ये एक काफी सही टाइम पास फण मूवी है जिसकी स्टोरी क्लिशेट साउंड कर रही होगी लेकिन मूवी के अंदर विखाई जाने वाली जो कोमेडी है वो पैत्रीन है और अच्छा खासा हसा के जाती है तो अगर आपको 90 के वाइप वाली सेक्स कोमेडी या रोमेंटिक कोमेडी टाइप की मूवी देखना पसंद है देन 2002 की 40 डेस 40 नाइट एक काफी बढ़िया ऑप्शन है जरूर चेक आउट करना रिकमेंड करूंगा अपनी गल्फरेंड के साथ देखो एक रिलेशन्शिप के ऊपर काफी अच्छा मैसेज देखे जाएगी मूवी मैं मलता को नेक्स वीडियो में से यू सून